हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Upchar Nuskhe में। हम चैनल Upchar Nuskhe में रोज एक लेटेस्ट वीडियो अपडेट करते हैं। यदि आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो सबसे पहले आप हमारे चैनल Upchar Nuskhe को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आप डेली एक नई वीडियो देख सकेंगे।
सिर्फ दो मिनट में पाएँ सफ़ेद और मोती जैसे चमकदार दांत। कई बार दांतों के पीलेपन के कारण हम खुलकर हंस नहीं पाते। दांतों का पीलापन एक आम समस्या है। दांतों की सही तरह से देखभाल न करने या दांतों में प्लाक जम जाने के कारण दांत पीले होने लगते हैं। इसके अलावा खाने की कुछ चीज़ों के लगातार सेवन, बढ़ती उम्र या अधिक दवाइयों का सेवन भी दांतों के पीलेपन का कारण बन सकता है। हम में से ही कई लोग सिर्फ अपने चेहरे की खूबसूरती पर ही ध्यान देते हैं और दांतों की खूबसूरती पर ध्यान देना ही भूल जाते हैं, जिससे दांत पीले होने लगते हैं, जो देखने में बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते। यदि आप भी दांतों के पीलेपन से परेशान हैं तो आज हम आपको कुछ ऐसे आसान उपाय बताएंगे जिनसे आप जल्द ही दांतों के पीलेपन से छुटकारा पा सकते हैं। नींबू का प्रयोग। नींबू दांतों के पीलेपन को दूर करने के लिए एक रामबाण उपाय है। इसके लिए एक नींबू का रस निकालकर उसमें उतनी ही मात्रा में पानी मिला लें और खाना खाने के बाद इस पानी से कुल्ला करें। इस उपाय से आप जल्द ही सफ़ेद और चमकदार दांत पा सकते हैं। साथ ही ये उपाय सांसों की दुर्गंध को भी दूर करता है। नीम का प्रयोग। प्राचीन काल से ही नीम का प्रयोग दांतों को साफ करने के लिए किया जाता था। नीम में दांतों को सफ़ेद बनाने व बैक्टीरिया को खत्म करने के गुण मौजूद होते हैं। नीम एक नेचुरल एंटीबैक्टीरियल और एंटीसेप्टिक है। इसके लिए कुछ नीम की पत्तियों को अपने दांतों और मसूड़ों में हल्के हाथों से मलें और पाँच मिनट बाद कुल्ला कर लें। इसके नियमित प्रयोग से आप बहुत जल्द ही सफ़ेद दांत पा सकते हैं। तुलसी का प्रयोग। तुलसी में दांतों का पीलापन दूर करने की अद्भुत क्षमता पाई जाती है, अतः इसके प्रयोग से भी आप बहुत जल्द ही पीले दांतों से छुटकारा पा सकते हैं। इसके लिए तुलसी के पत्तों को धूप में सुखा लें और इन सूखे हुए पत्तों का पाउडर बना लें। अब इस पाउडर को अपने टूथपेस्ट में मिलाकर ब्रश करें। यह उपाय आपके दांतों को जल्द ही सफ़ेद और चमकदार बनाता है। संतरे के छिलकों का प्रयोग। संतरे के छिलकों के प्रयोग से भी आप बहुत जल्द ही सफ़ेद दांत पा सकते हैं। इसके लिए संतरे के छिलके और तुलसी के पत्तों को सुखाकर पाउडर तैयार कर लें। रोजाना ब्रश करने के बाद इस पाउडर से अपने दांतों पर हल्के हाथों से मसाज करें। संतरे में मौजूद विटामिन सी और कैल्शियम के कारण आपके दांत बहुत जल्द ही सफ़ेद और मोती जैसे चमकने लगते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको यह सभी बातें पसंद आई हो तो आप हमारे चैनल Upchar Nuskhe को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।